तो आज जो है वन पॉइंट टू चैप्र नमबर वन का इंट्रोडेक्शन टू बाइलोजी यह समझाने चादे हैं इस चार्ट को देख लें कि एक एटम होता है जो बहुत सारे एटम मिलकर ऑक्स मॉलिक्यूल बनाते हैं जिसके अंदर एटम जो होता है वो ऑक्सिजन सब मि सारे परके बनता है नोब बहुत सारे मॉलिक्यूल के मैक्रो मॉलिक्यूल बनाते हैं मैक्रो मॉलिक्यूल मिलकर एक इक यूनिट कहलाते है यह चार्ट यह बहुत हSeller इंपार्टेश चीयार्ट हैं अगर आप यह समझतैंगे तोँ लेवल ऑफ ऑर्genाइशन बहुत असानी सब समझते हैं इसाल दो सारे सेल एक जैसे सेल मिलकर टी जोस कि ए और्गन बनाते हैं के बहूत 웃ॉइन और दोसं अर्गन सिस्टम बनाटे प्र 250 पास हाते अब में आप्सुट बनकर संक्कष्रंद बनता है लगत बनकर समयआ है क्मुझे सूर्द करत बहुत सारे मुलकीम ड़नाए नियुद बनकर मैकरमूलकीम बनाते हैं ओसे पार यसे जरई मिलनगे हमान पास गे बनाएंगे जैसे की एक लंग बहुत से आरे बागन करते हैं थिस्थ्रम और ऑफ यह सीटेसी खाकिना करता है ल्ग्ण हमहा सानस वूंगिया पहले आते हुसे यह कंप द में एक सक एप्पर हो गया फिर फिर छोड़ करते को एक human being या एक animal या एक जो है चक्स वजूद में आता है फिर बहुत सारे चक्स मिलकर एक population बनाती है फिर बहुत सारे population मिलकर अलग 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 अबादी लेकर हम देखें लॉइंस की हो गई चीते की हो गई शेर की हो गई बबा शेर की हो गई यह सारे मिलकर एक community बना देंगे अब बहुत सारे community's यानि के जेबराब को गया लाइन लिजेड को गया बर्ड को जुए सी औक एल्बड को रहा क्यां में ऑफ फि कमूनीटी ये अब ये सब community मिल जाएंगी तो हम पास ecosystem बनेकी जब ये ecosystem में खटता होगी तो हम पास the site gold you वुजूर में आए कि तो सलें स्टार्ट करते हैं, the level of organization in living world are based on chemical foundation, level of organization livings का, यह किस पर based करते हैं, chemical foundation, all the living organisms are made up of cells, सारी living things, किसे बने हैं, cell से बने हैं, and the protoplasm of cells, the physical as well as chemical base of life, the level of organisms are followed, किसे बने हैं, कि level of organization made हुआ, एक cell से वुजूर आया है, living organism and made up of cell, यह cell से बना है, as well as protoplasm of cell, physical as well as chemical based on life, यह एक life पर based करते हैं, these level as show, तो इन्होंने के नीचे following कर दी है, atom, atomic level of organization, atomic level बताया है, organization करें, सबसे पहले बताएंगे, कि all the matter is made up of elements, हर matter, हर मादा, एक element से बना है, element जैसे के आप, sigma, alpha, beta, gamma, यह सारे elements होते हैं, इनसे एक atom वुजूद में आता है, जो के sub atomic particle होता है, electron, proton, neutron, हम एक atom में पढ़ते हैं, chemistry में के एक electron है, दो proton है, एक neutron है, इस तरह एक atom हमारे वुजूद में आता है, और hundred kinds of elements, अमंग इस 16 elements are called bio elements, 16 elements, एक जैसे 16 elements बनकर bio elements वुजूद में आते हैं, इस a ritual of life, six elements, C, H, O, S, and P are called basic elements of life, carbon dioxide, hydrogen, oxygen, nitrogen, sulfate, and phosphorus, तरह के प्रुछी बाता है, molecular level of organization, molecules are found in the binding of atom, molecules कहते हैं, binding molecule, एक molecule जब अजूद में आता है, जब binding of atoms जैने, atom जब आपस में bind हो जाते हैं, तो एक molecule वुजूद में आता है, फिर कहना है, the atomic molecules of cells are called biomolecules, बहुत सारे molecules, organic molecules, biomolecules बनाते हैं, we are classified as micro molecule and macromolecule, जैसे हम classify करते है, micro molecule and macromolecule, आप जहां तक निशान लगे हैं, वह याद करेंगे, तो वह जदा इंपॉर्टेट है, और वह बिल्कुल भी एक आपका नमबर कट नहीं होगा, पूरा long question है, बहुत दा इंपॉर्टेट है, आप एक दफार सब समझ की सही से पढ़ेंगे तो बहुत दें एजी लगेगा, उसके बाद ही कहरे है, अब इस के देंदें यह होगा कि भई यह बहुत सारे मिलके यह काम करते हैं, फिर यह बनाते हैं, जब यह बायो मॉलकुल एक साथ वर्क करने लग जाते हैं, तो यह प्रोटो प्लाजम बनाते हैं, इस परोटो प्लाजम, और बहुत सारे प्रोटो प्लाजम आपस में वर्क करते हैं, यह यूनिट बनाते हैं, यूनिट कहते हैं, जिसमिन अपको पहले ही बता दिया था, और यह सेल जो है, लिविंग फिंग की बुनियाद होती है, एक सेल वुजूद में आता है, तो एक और गन बनाते हैं यही लिखाब दिटेफेंट टैपस ऑफ टीशू सरी इन पारिटिकुलर मैनर तु वर्क तुगेदर आर कॉल ओर और और अर्गन ऑफ डिएर्ट टैपस वर्क तुगेदर को अटिनिशिंग मैरे तु परफॉर्वर्फॉर्फॉर्ट फंक्ट्ट्वन ऑफ यानिके बहुत सारे organ system बनाएं मिलके और multi cellular organ system बनाते हैं taxonomic level taxonomic level ने लेवल होते हैं जिसमें species बहुत सारी similar species जब एक साथ मिल जाती है तो अधिना लेवल हो जाता है और उनके पर off spring यानिके जो हैराइदी यूनित और off spring आते हैं यहां टेक्सिनमिक लेवल कहते हैं, पॉपुलेशन जब बहुत सारे मेंबर स्पीशीज के, एक साथ एकटा होते हैं, जिनकी सीम हैबिटेट होती है, या जो सिर्फ बरफ पे रहेंगे, तो वो पॉपुलेशन होज़गी उनकी, वो सिर्फ पे रहेंगे, जो पानी के अंदर रहते हैं, वो सिर्फ पानी के अंदर ही रहते हैं, जो जमीन पे रहते हैं, वो सिर्फ जमीन पे ही रहते हैं, वो एक पॉपुलेशन होज़गी के, वो वहीं पाहे जाते हैं, कम्यूइटी कम्यूइटी कहते हैं different species living in a specific habitat बहुत सारे species थास्टे के रहने वाले जानदर बहुत सारे हैं जानवर में बात करें यह दरख पर राने वाले जानवरों की बहुत सारी बात करें जैसके birds नहीं हो गया है प्राफट यूद टाई लिविग्टिन भी आएज़ इन्वीर्मेंट जब वजूद में तो नॉनलिवंग थींग थाई तो वह एक जै कि एक पनता है ecosystem व्यूद में बायोस्फियर नैवल कहते हैं आप एक्सित ऑफ आप लाइफ एक्सित अपर और एक्सित अप्स तो अब्धित बहुत इंचित आप्स पूरा सुरार सिस्टम हो गया जिसके पास प्लोट ओ गया बारकरी ओगे वनास हो गया इस सारे बनके एक पूरा सब्सक्राइब करें लाइक करें मिलती हुने आप से नेक्स वीडियो में अलाहाफिस